हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सारे दोस्तों। आज की वीडियो के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं कि भाई लोगों, हम लोग किस तरीके से ये YouTube की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं जहां पर दोस्तों हमारी YouTube नहीं चल पा रही है। बहुत भाई होंगे जो लोग तरीका ढूंढ रहे होंगे कि भाई किस तरह से सॉल्व होगा, किस तरह से हल होगा और कितने दिन लगेंगे, लेकिन आज की वीडियो देखने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। दिन कोई नहीं लगेंगे, टाइम कोई नहीं लगेगा, सिर्फ सेकंड लगेंगे जो अगर आप इस वीडियो को देते हो तो। देखें यहाँ पर काफ़ी भाई ऐसे होते हैं जो लोग YouTube की वीडियोस को छोड़ छोड़ कर देखते हैं और हर वीडियो कभी किसी की देख ली, कभी किसी की देख ली, कभी किसी की देख ली, उनको समझ नहीं लगती। लेकिन एक टाइम आप सिर्फ पूरी एक वीडियो को दे लो तो मैं कहता हूं कि आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाती है। लेकिन भाई लोग समझते ही नहीं है कि हम लोग वीडियो को आराम से देखें। यार तीन मिनट की, चार मिनट की वीडियो होती है तो हम लोग उसके अंदर प्रॉब्लम को फिक्स करके देते हैं, लेकिन आप लोग जब उस वीडियो को छोड़ छोड़ के देख रहे होते हो तो फिर आपको समझ नहीं लगती। खैर यार, उन चीज़ों के बारे में बात नहीं करते हैं, हम बात करते हैं इस प्रॉब्लम के हवाले से। YouTube पर दोस्तों कुछ लोग जो है वो प्रीमियम का यूज़ करते हैं, कुछ लोग YouTube अलग कहीं से गूगल से डाउनलोड इंस्टॉल वगैरह कर लेते हैं, तो ये काम आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर there was a problem with the server 400। अब यहाँ पर ट्राई का ऑप्शन आपको दिया जाता है कि रीट्राई करो। अब यहाँ पर दोस्तों 400 का एरर और सर्वर का एरर है, यानी कि सर्वर डाउन हुआ है और सर्वर के अंदर कोई प्रॉब्लम है, यानी कि YouTube के सिस्टम के अंदर कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है जिसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। अब यहाँ से दोस्तों आपको पहले तो YouTube से निकल के बाहर आना है, उसके बाद आपको जस्ट करना क्या है मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको YouTube को सर्च सर्च कर लेना है। जैसे YouTube को आप सर्च करोगे आपको यहाँ पर एक अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो भाई लोगों आपने इसको अपडेट कर लेना है। अच्छा, जैसे आप लोग इसको अपडेट करोगे उसके बाद दोस्तों आपको वेट वगैरह कर लेना है। करने के बाद फिर दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या है कि आपको डायरेक्टली चले जाना है अपने सेटिंग में। यहाँ पर आपको सर्च करना है DNS, ठीक है, डी, यहाँ पर हम लोग DNS जैसे हम लोग सर्च करेंगे हमारे पास प्राइवेट DNS की दूसरी सेटिंग या पहले पे या लास्ट पे कहीं पर भी आपको मिलेगी, तो आपने इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप इसको क्लिक करोगे काफ़ी ऐसी यूट्यूब पर वीडियोस होती हैं जिनमें आप लोगों को ये भी चीज़ बताई जाती है। मैं इस प्रॉब्लम की बात नहीं कर रहा, मैं और प्रॉब्लम्स की बात कर रहा हूँ जिस पे आपको कहा जाता है कि जो प्राइवेट DNS है इसको आप लोग ऑटो कर दें या प्राइवेट DNS provider how इसको सेव कर दें। नहीं, आपने इसको भाई लोगों ऑफ करना है, जिससे आपका जो सर्वर है वो प्राइवेट हो जाता है और फिर आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। अगर आप इसको ऑफ कर दोगे आपका यहाँ पर जो DNS है वो प्राइवेट नहीं रहेगा, जिससे आपकी ये प्रॉब्लम वैसे फिक्स हो जानी है। उसके बाद यहाँ पर यह काम आपने सेव पे क्लिक कर देना है ऑफ करके।
उसके बाद आपको बैक आ जाना है, ऐप्स वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कीजिएगा, मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है यूट्यूब। अपडेट होने के बाद सर्च कर दिया, अब हमारे पास ये पेज आ रहा है। हमें इसको करना क्या है, यहाँ पर हमें अनइंस्टॉल अपडेट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपने इसकी अनइंस्टॉल अपडेट कर देनी है, कर दी। अब यहाँ पर आपको इसका दोबारा से इस पर क्लिक करना है, इसका क्लियर ऑल डाटा भी आपने मतलब कर कर देना है। उसके बाद आपको प्ले स्टोर दोबारा से ओपन करना है, दोबारा से ओपन करोगे, अब यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन दोबारा मिलेगा, आपने इसको भाई लोगों अपडेट कर लेना है। जैसे आप लोग इसको अपडेट करोगे फिर दोस्तों आप लोग यूट्यूब को ओपन करोगे, ये प्रॉब्लम आपकी फिक्स हो जाएगी। अगर आप इस तरीके से करोगे तो प्रॉब्लम आपको नहीं देखने को मिलेगी और मैं 100% गारंटी देता हूँ। और कमेंट आपने जरूर छोड़ के जाना है अगर आपकी इस ट्रिक से, इस सेटिंग से आपकी प्रॉब्लम अगर फिक्स हो जाती है तो।